आजम खान कांग्रेस के प्रतिनिधिमंडल से जेल में ए, मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, इससे ज़्यादा महत्वपूर्ण बात यह है समझने की कि आखिर कांग्रेस ने आजम खान पर अटेम्प्ट किया क्यों। भाई आजम खान से अचानक ये बेइंतहा मोहब्बत कांग्रेस में क्यों आई? कांग्रेस और आजम खान में कभी कोई ए, प्यार मोहब्बत का रिश्ता रहा हो, ऐसी भी कोई तारीख किसी को याद नहीं। तू तू मेमे के रिश्ते रहे। और आजम साहब तो आप जानते हैं कि उनकी डायलॉग डिलीवरी कादर खान की टक्कर की है, तो उन्होंने गांधी परिवार से लेके कोई छोड़ा नहीं जिस पर जो कई अच्छे अच्छे जुमले बोल चुके हों। फिर अचानक से कांग्रेस के दिल में ये हूल क्यों उठी कि आजम खान साहब के साथ जाती हो रही है और हम जाएंगे उनके संघर्ष को मजबूती देने सीतापुर जेल। इसका जो जवाब है ना, वही सियासत का सारा खेल है। क्या कांग्रेस जानबूझकर समाजवादी पार्टी को चिढ़ाने का जतन कर रही है ताकि एक स्थिति ऐसी आ जाए कि होता है ना कि बार बार आप किसी को चिकोटी काटें तो एक सीमा ऐसी आती है कि फिर वो पलट के झन्नाटेदार थप्पड़ मार देता, थप्पड़ मार देता, आप कहते देखिए हिंसा कर रहे हैं, अब इनके साथ नहीं चल सकते ना, ये तो हिंसक है। तो कई बार ऐसा भी होता है कि रिश्ता तोड़ना है, लेकिन हमने रिश्ता तोड़ा, हम ये आक्षेप भी नहीं लेना चाहते, इसलिए हम धीरे धीरे चीज़ों को इतना ख़राब करते हैं कि सामने वाला एक दिन ही कह दे भाई चल निकल बाहर, ये तेरे साथ नहीं रहना। क्या कांग्रेस समाजवादी पार्टी से मुक्ति चाह रही है? क्या कांग्रेस के मन में हाथी वाली पार्टी आ गई है, इसलिए साइकिल छोड़ो हाथी देखो, ऐसी कोई सोच, कोई मानसिकता है? अभी आपको याद होगा कुछ दिन पहले सपा के एक उत्साही नेता ने उन अपनी पार्टी के कार्यालय के बाहर एक पोस्टर लगा, होर्डिंग लगा दिया था कि देश के भावी प्रधानमंत्री akhilesh yadav. उस पोस्टर पर देश भर में बड़ी चर्चा हुई। तो उसके पाँच छः दिन बाद आज कांग्रेस ने अपने मुख्यालय पर एक, कांग्रेस के एक नेता ने अपने मुख्यालय पर एक पोस्टर लगा दिया, लखनऊ के मुख्यालय पर। सपा वाले में कहा गया कि भावी प्रधानमंत्री akhilesh yadav, कांग्रेस वाले में कहा गया 2024 में प्रधानमंत्री राहुल गांधी और 2027 में मुख्यमंत्री अजय राय। लो कर लो बात। यानी सपा ने कहा कि अखिलेश होंगे प्रधानमंत्री, उन्होंने 24 की वैकेंसी ब्लॉक की तो कांग्रेस ने पूड़ी पे गुना रख दिया। क्या इन्होंने पूड़ी भेजी? उन्होंने पूड़ी पे गुना रख के वापस भेज दिया। उन्होंने कहा 24 में राहुल और 27 में अजय राय, यानी अखिलेश बाबू के लिए कोई वैकेंसी नहीं। भाई akhilesh yadav प्रधानमंत्री ना सही, लेकिन मुख्यमंत्री के लिए तो गंभीर दावेदार हैं। प्रधानमंत्री में चकल्लस भी मान लो कार्यकर्ताओं की, लेकिन मुख्यमंत्री में तो चकल्लस नहीं है। वो तो बने नहीं बने अलहदा, लेकिन भाजपा से अगर कहीं कोई टक्कर होगी 27 में तो सपा की होगी। 22 में भी सपा की हुई, अंतर भले दूने का रहा, लेकिन लड़े नंबर दो तो यही थे। तो कांग्रेस ने दोनों सीटों पे झोला रख दिया। क्या बस की दोनों सीटों, दो ही सीटें, दोनों पे झोला रख दिया। अब बताइए akhilesh yadav क्या 2029 लोकसभा की तैयारी करेंगे और गठबंधन में रहेंगे? इसलिए मैं कह रहा हूं, क्या कांग्रेस समाजवादी पार्टी और यू या यू कहिए, कांग्रेस akhilesh yadav को अनॉइड करने की कोशिश कर रही है ताकि ऐसी स्थिति आ जाए, झल्लाहट आ जाए और जान छूटे। होता है ना कि भैया अच्छा हुआ जान छूटी। क्या वो भाव मुद्रा दोनों के गठबंधन के बीच में आ गई है? आजम खान साहब राजनीति में अपने किस्म के अदाकार हैं, हो सकता वो नहीं मिले अजय राय एंड कंपनी से, हो सकता जेल का प्रशासन नियमों का हवाला दे के मुलाकात नहीं होने दे, छोटी बात है। हो सकता है इस बार ना मिले आजम खान, अगली बार मिले, आजम जी भी आजम खान है। लेकिन लाख टके का सवाल ये खड़ा रहेगा, सब काम छोड़ के कांग्रेस को आजम याद क्यों आए? और भी गम है जमाने में मोहब्बत के सिवा। नहीं, क्या देश में और कोई काम नहीं उत्तर प्रदेश में आजम खान के से मिलाई के अलावा है ना? लेकिन कांग्रेस को वो काम जरूरी लग रहा है, इसीलिए कल akhilesh yadav तुनुक रहे थे और उन्होंने कहा था कि ये कांग्रेस है ना, इस आजम खान साहब को फंसाने में ये कांग्रेस भी जिम्मेदार है। ये बयान बताता है कि akhilesh yadav को कांग्रेस का सीतापुर जेल जाना अच्छा नहीं लगा, आजम खान से मिलने की कोशिश करना। तो कांग्रेस आजम पर डोरे डाल रही है, इसके पीछे की कथा क्या है? क्या कांग्रेस akhilesh yadav से मुक्ति चाहती है? क्या कांग्रेस के मन में मायावती जी के लिए कुछ संभावनाएं पनप रही हैं? ये तमाम सवाल है। आज शाम पाँच बजे रही मेरे साथ, इन तमाम सवालों का उत्तर खोजने की कोशिश करते हैं। धन्यवाद।